चोड़ा हा चोड़ा हा जीवन ऐसा चोड़ा हा एक सड़क शिक्षा के जिससे जीवन में उझे आ रहा है जीवन में जिया रहा है शिक्षा हमसे छोट गई तो जीवन पर रंधिया रहा है चोड़ा हा चोड़ा हा चोड़ा हा चोड़ा हा चोड़ा हा बेहनों हम लोग आज मिलकर सीखेंगे चंदर बिंदु और चोड़ा उ आप सोच रही होंगी कि यह चांदर तारे आसमान की बजाए टीवी पर कैसे दिख रहे हैं चांद को लुग हुमाया और उस पर रखा एक टिम्टेमाता हुआ तारा यह है चंदर बिंदु जो की शब्ड बनाने में बहुत कामाता है क्यूं लगता है ना चांदर सितारे की तरह यह चांद और बीच में एक सितारा बन गया चंदर बिंदु बेहनो आज मैं तुम्हारे लिए चांद सितारे तोड कर लाई हूँ हैरान मत हो हैरान मत हो मेरा मतलब है आज हम लिखेंगे चंदर बिंदु क्यूंकि यह बिल्कुल चांद जैसा लगता है लिखें देखो सबसे पहले यह आधे चांद जैसी लकीर बनाई ऐसे और उसके पेट में एक बिंदी अब तो तुमने सीख लिया न चंद बिंदु लगता है अब तो सब कुछ असान होता जा रहा है मज़ा आ रहा है ना सीखने में नए नए अक्षर नए नए मात्राएं चलो कुछ देखा तुने उस कल्मुई ने घराने से मना कर दिया है तुझे भी चैन नहीं है अम्मा जब यहां थी तो रोज घराने से बना कर दिया है अब चली गई तो बुलाने के पीछे पड़िये किसी ने ठीक ही कहा है अपने सिक्का खोटा हो ना तो परखने वाले का क्या दोस्त अब मैंने क्या कर दिया अरे सब कुछ तूने किया है बड़ा मर्द बनता है अरे अपनी जोरू को तो काबू में रखने से क्या बात है मैं प्रेम कर रही है हमुआ जो मुह में आवे बोली चली जा हूए तो फिर वो बात बोलती हूं जो तpora भीजा में आवे ऐसे जो ते पास हम्हें अना तो सुन ले स्लिए जा उसे बाल पकड़के घर ला। नहीं तो नहीं तो तेरा दूरा ब्या कर दोंगी मैं संजा ? अरे हात पैर से हटना करता है अच्छी खासे मजूरी लावे अच्छी से अच्छी प्य brushing मिलेगी हा Ain मिलेगी जब मैं बया करूँगा क्या? मा की बात नहीं मानेगा? तुई सोच मा, मैं बेवजूल में दूसरा बया कैसे कर लूँगा? इसमें कमला का दूस के है ना ना उसका तो कोई दोस्त ना है वो तो सती सावित्री है उससे कम भी ना है इतना बलीदान दिया है उसने कितनी महनत कर रही है मैं जानता हूँ केवल इसलिए कि मेरी जिन्दगी बनजा है तेरी जिन्दगी न, वो अपनी जिन्दगी बना रही है तुझे तो घास फूस की तरह उठाके बाहर फेग दिया उसने इन बातों में क्या रखा है अमा अपनी मन की आखे खोल और अपने दिल पे हाथ रखके सोच कि क्या वो तरी सेवा नहीं करे थी सारा घर का काम करे थी वो सब बहुए करें वो कोई निराली ना थी मगर हर सास बहुपर इतना जुल्म नहीं तोड़े है तेरे कहने का मतबल क्या है है मैं जालिम हूँ हाँ कमला के लिए तो तू जालिमी है क्या तू क्या समझे है तेरी दो रोचों के लिए मैं यह पड़ी हूँ तभी ऐसी बड़ी-बाड़ी बाते बोले है तू हरे जा जाके ले अपनी चहती को मैं ना रहती यह अरे अम्मा के खरतों है और एक जान दे दूगे मर जाओंगी मैं हाँ अम्मा देखो ये कौन सा पक्षी है नहीं पता तुम लोगों ने इसे रात में ही बोलते हुए सुना होगा अरे भई ये है उल्लू कुछ लोग इसे मनुष समझते हैं पर ये हमारे लिए बहुत काम का पक्षी है कि चूहे खाकर हमारी फसल को बचाता है और अग इसकी आँखों के आसपास ज़रा हौर से देखो ये है अक्षर उ मैंने ठीक कहा ना उल्लू की आँखों को गौर से देखो तो अक्षर उ नजर आएगा नमस्ते बेहनू आज मैं बड़े जल्दी नक्षर लेकर आए हूँ पता कौन सा चोटा उ तो लिखे सम्मिलकर हाँ पहले आदा गोला फिर उसके नीचे आदा गोला छत की लकी और ये बन गया चोटा उ तो एक बार फिर से लिखे अरे भेंजी आप आपको भाई खाफी देर हो गई चाय तुना पी होगी आपने मैं चाय बना के लाते हूँ आरे नहीं कमला चाय मैं खुद बना लूगी तुम पहले मुझे ये बताओ कि तुम्हार पास कितनी ओरते हैं जो काम सिख गई यह कोई सत्रा भेंजी अच्छा यह तो बहुत अच्छी बात है मैं तो सोच रही यह कोई आट दस होंगी पर भेंजी काम करने वालिया तो पचास हो जाएंगी पर उसके लिए हमारे पस ना तो जगा है और ना सामान और ना यह उन्हें देने के लिए मजूरी आरे कमला ध पहली समस्या है जगा इसके लिए मैंने सर पंजी से बात कर ली है और वो जगा देने को राजी भी हो गये और कुछी दिनों के बाल मा कुछ कमरे भी डलवा देंगे वो मुफत में बैंजी मुफत क्यों मगर कम किराय पर इतना जितना कि तुम आसानी से दे सको यह तो बड तुम्हें सामान देंगे भी और तुम्हारा बनाया वा जो सामान ही न वो वो लोग ले लेंगे खरीद लेंगे आप कितने अच्छी है बेंजी रहने दें आच्छा तीसी समस्या मजदूरी की तो इसके लिए तो तो तुम्हें बैंक से उधार लेना पड़ेगा बैंक से और बैंक वाले तो मेरे को नहीं जानते फिर उधार अरे पगली बैंक वाले कोई अपने रिश्चतारों को उधार थोड़ी देते हैं यह तो हमारी सरकार का आदेश है कि जो कोई काम करना चाहे उसकी सहायता की जाए सच्छी बैंजी कि देखो चंद्र बिंदु कितने काम का है यह है माँ इसको लगायाई चंद्र बिंदु बन गया माँ और इसी तरह ये है हाँ इस पर लगाया चंदरबिंदू बन गया हाँ ये है कहा कह और आ का डंडा और इसी पर एक चंदरबिंदू लगाने तो बन जाता है कहाँ और आप देखो इस चंदरबिंदू लगाने से क्या बन जाएगा जी हाँ डांड द इसके उपर चंदरबिंदू आ डांड ये अंडा है ये तो तुम्हें मालू भी होगा अ अ पर बिंदी ड आ अंडा और ये है उंगली उ उ पर बिंदी ग ल ल पर बड़ी ई की मात्रा उंगली कि ये हो लूप टुम्हें होगा ग्लिंदू को ईढ दो परचो अला और ये लोगी है, था उंडार ला approval आपक气 сказать आपकाते है क्या कुम्हें रहा कोकि लगाना साँ भी हो तुम्हें होगा है अ जदुम्हें होगाद दो जो तो पह ई हुट हो है। अरे अरे इस उस तरह में तो लाला जी की आधी मूची उड़ा दी उस त र आ बस सा का डंडा हता दिया तो बन गया उस तरह ये बालती लूटा ये सब कैसे हो गई अरे भैं ये उल्टी हो गई है क्योंकि हम सीख रहे हैं उल्टा उ ल अर्स ल में से डंडा हटा दिया तो हो गया आधा ल त आ उल्टा हाँ आ करंडा चन्दु मिन्दु हाँ मा आ करंडा चन्दु मिन्दु मा उ पा ल आ करंडा उप्पु ला चुटाउ बिन्दु कर ला बड़ी की मात्रा उंगली कभी कभी में सोच हूं सुदा कि जब तु इस काम से चली जाएगी मैं कित्ती एक लिए रह रहांगी गाँ में इतने जोर पढ़ रहे हैं भूल जाएगी तु मुझे अरी ना बेटा तुझे ना भूलने की मैं पर एक बात बताओं बेटा जिनने भी मेरा साथ दिया वो ही छूट दिया मॉसी तु कहे तु मैं इस गाँ से कही ना जाओं अरी ना बेटा ऐसी आप सब में बात ना बोले तु अपने घर जा सुक से रह भले भूले मैं तु बस यह ही चाहूं मॉसी तु पढ़ना क्यों ने शुरू कर देती मॉसी मेरी बात कर तु ने जवाब नहीं दिया क्या कहूं कुछ तु बोल अरी क्या बोलो मैं तो दुखी हुई तुझे बता के दुखी क्यों करूं तुझे यह तुझे क्या हो गया है मॉसी पहले तो कितना फुलज़डी की तरह खिली रवे थी और आप है है सु तो हूँ पर भीतर से कितनी दुखी हूँ क्या बताऊं तुझे तु दुखी क्यों है मॉसी अच्छी खासी दुकान है तेरी इतने अच्छा बेटा है सारा गाउं तुझे सराखों पर चड़ाता है क्या चाहिए तुझे यह तो मैं भी मानूं सुदा कि इस्वर का दिया सब कुछ है मेरे पास पर फिर भी पता ने क्यों लगया मुझे कि मेरा बच्पन कहा खो गया कि यह थे अच्छा सम्मस्से कहें कि तुपढ़ती क्यों नहीं पर इंवी मुझे यह कहें पर मेरा मन मेरा मन तुपढ़न ढूंड़े जब मैं कौरी चुत्ती थी ता मुझे किसी ने पढ़ने क्यों ना भीज़ा बेहनों हम आज दोराएंगे इस हफते की सीखी हुई सारी मात्राएं और अक्षर ड घ र अ त ओ छोटा ओ औ और चंदरबिंदू यह तोटे की चोच याद है ना इसी से तो बनता है अक्षर त तोटे की चोच और अक्षर त इसे लिखते कैसे हैं पहचादा ओकी मात्रा को एक खड़ा डंडा उस पे एकी मात्रा बन गई ओकी मात्रा यानी ओकी आवाज जैसे लो, दो, बो, सो, जो, हो और धो अब देखी इसे लेखते कैसे हैं क्या है मैं के लिए खो विए दौ फिए रगभ neighbor ह mu not कि जी जीज व्ला झी कि प्टार रे बाल मेरी प्यारी के मेरी ये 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 ले ले ये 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 कम्ला तू मुझे बहुत याद आती है पर क्या करूं तेरा काम जो अधूरा है अब मैं तेरा खत किसी से नहीं पढ़वाता है मैं यह पढ़ता हूं कि मैं चाहता हूं और जल्दी जल्दी पढ़ूं तेरे बराबर पढ़ सब को कि पता नहीं तुने क्या लिखा था कि कुछ बना रही है हम सब के लिए काम होगा है फिर से समझा कर लिखना तेरा तेरा सीटा कि अध्रक सबजी में डालते समय अक्षर याद आया कि नहीं अध्रक आप और इसे लिखना सीखे अपनी पैंसल से अध्रक आपिजाओ अध्रक आप दूई दूटें रही है है अध्रक आपिए नहीं अभी तुम ने अखबार पढ़ना शुरू किया कि नहीं? अ, ख, ब, आ, र, अखबार की, खबर, अखबार की खबर ले राम रा मौसी जी ती रहे, आज कैसे याद आ गई मौसी की तुझे? आज चार दिन से तुझे देखा जो नहीं? अरी मैं भी तेरे पास आने वाली थी आज क्या प्रेम की कोई और चिठी आ गई? क्यों? मैं तेरे पास तभी आती हूँ, जब प्रेम की चिठी आये, तो पढ़वाने लिखवाने आती हैं क्या? याद कर मौसी, चिठी के बगर भी तुझे मेरे पास आई है कभी? क्यों? तेरे गोधराई पे कौन आया था? मौसी, तू भी बस अच्छा बता, क्या चाहिए? मा ने महंदी मंगवाई है महंदी? अरे मौसी, क्या होँ तुझे? कहां खो गई? ऐसे, अच्छा, अपनी अम्मा से कह दी जो कि तेरा सुहाब पूडे के लिए महंदी महंदे उंगी, सेर से ना मंगाएगी तू खुद ही कह दी जो, मैं नहीं कहूँगी अच्छा, अच्छा, मैं ही कह दूँगी मौसी, एक बात बता पूछ जब तू छोटी थी, तब क्या किसी ने तुझे से पढ़ने के लिए नहीं कहा? मुझसे? हाँ हरी सुदा, मैं छोटी कब थी? मुझे तो लगता है कि मैं पैदा ही बड़ी हुई थी तरह ब्या भी जल्दी हो गया होगा? हाँ ब्या भी जल्दी हो गया था और विद्वा भी जल्दी हो गई और उसके बाद दो साल की भीतर भीतर अकेला छोड़के माबाप भी सुरक से धार गया कैसे उन्हें क्या हुआ था है जा और तब तो ऐसा इलाज भी ना था जो उन्हें बदा सकते फिर फिर तुने क्या किया क्या करना था काम करती रहे और जीदें के लिए लड़ती रहे बस जरा इस डाली को और से देखो भूजो तो किस अक्षर से मिलती जुलती है डाली शब्द शुरू भी तो उसी अक्षर से होता है जी हाँ ड़ देखें अब इसे लिखते कैसे हैं इस लग तो हम कई बार देख चुके हैं बस इसे यू खुमाया और बन गया अक्षर घव इससे लिखना बहुत आसान है आओ देखें अरे देखो तो रहीम चाचा क्या लाए है रहीम डाक लाता है परी कमला जी आपके स्कीम तो बहुत ची है तो फिर मेरे को करजा मिल जाएगा ज़रू मिल जाएगा परी गाउं गाउं बैंक की शाकाय कोड़ने का असलिए मुद्द तो यही है कि किसान बचत करनी यारत डाले है और जब भी आवशक तो हो तो बैंक से साहरा ले तो मंजर साब इसके लिए मेरे को और क्या के करना होगा कुछ भी नहीं यह फॉर्म मैंने भर दिया है और फिर आपको तो दस हजार रुपए चाहिए ना हाँ जी और आपके पास तो गरंटी भी है वैसे दस रहा तक का लोन तो हम बिना गरंटी के भी कर सकते थे तो फिर मैं हस्ता अच्छा कर दूँ एसा कीजिए कि यह आप घल ले जाए और इसको पढ़ लीजिए और अगर आप चाहें तो गीता जी को भी दिखा लीजिए जी ठीक है तो मंजे साब में कलाऊंगी ठीक है आप काम शुब कीजिए अगर आप काम बढ़ाना चाहें तो हम और लोन दे सकते हैं आपको जी धन्यवाद वो अभी तो काम की शुरुआ दिये काम चल निकला आपको फिर तक लिए दूँगी जरूर बैंक तो जनता की सेव के लिए होते हैं जी बहुत बहुत धन्यवाद कभी कभी चंदर बिंदू की जगह किवल एक बिंदू का भी इस्तेमाल किया जाता है और इसे लिखना सीखते हैं पैंसल से इस उल्लू की आखो को ध्यान से देखो लगती है ना बिल्कुल अक्षर उजैसी और उल्लू उसे ही तो शुरू होता है एक बार फिर देखो उल्लू की आखें लगती है बिल्कुल अक्षर उजैसी आओ आब इसे लिखना सीखे कमला बैंक से उधार लाई कमला बैंक से उधार लाई हर मा पढ़ी लिखी हो हर मा पढ़ी लिखी हो प, र, पर, अ, न, आकाडंड, र, अनार, त, बड़ी ईकी मात्रा, र, तीर, म, ओकी मात्रा, र, मोर, ड, आकाडंड, ट, ड, ड, ग, ग, आकाडंड, श, खास, ट, आकाडंड, चंदरबिंदू, ट, ड, ड, अधाला, ट, आकाडंड, उल्टा बैं, बिसकट काले, हरी, काले बेटा, मैं तेरी मौस लिए हूँ, ले ए, गौरी, तुझे लिखना आवे, कित्ता, बहुत, इत्ता सारा लिखने वे, तुझे चिट्टी लिखने आवे, लिख से तिरु, लिखी है कभी, हाँ, लिखी है, किसे, पादर्शाचा, वो में लिए बहुत सारे खलाने लाएंगे, लाली, तु तो बड़े काम की चीज है, क्या तुम्हे भी कोई चिट्टी लिखना है, ना, मुझे तो कुई और काम है तुझे, तो फिर पढ़वानी है, नहीं, तो फिर मुझे बिस्किट के इंखिला ले है, कित्ती बुरी लड़की है, मैं तुझे किसे लालच में खिला का रही है बिसकिट, तो फिर मिठाई भी दे, ले, पर लाली, मीठी गोली ज्यादय मत खाया कर, दाद खाराब होते हैं, भेन जी बता रहे हैं थी, तेरा पपीता बड़ा मीठा था, तो ठीक है, मैं तुझे संजा को पपीता भी खिला दूंगे, ठीक है, पर मुझे करना क होगा, तु सबसे क्या देगे, ने कहूंगी, खा मेरी कसम, मौसी, तो महारी कसम, सच्ची, तुम मुझे चुपके चुपके पढ़ा देगी, हम उधी पढ़ा दूंगी, तो मैं तुझे रोज बिसकट दिया करोंगी, उसकी कोई जरूरद ने, मैं ऐसे इन पढ़ा जीवन ऐसा चोरा हा जीवन भर मेलत के जगर पे हमको चलते जाना है राह में शिक्षा दी चला के अपनी मंजिल पाना है झाल के अपना है जाए में भर में आसी बाए लाह में जाए घर दक्षा नहीं के अपना है झाल झाल